दूद पीने का सही समय क्या है? इस बात को लेकर हर किसी के मन में दुगदा रगती है। कई लोग काते हैं दूद सुबह सुबह नास्थे के समय पीना सही होता है। आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे। लेकि इससे पहले कृपिया यार दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकाम की घंटी जरूर दबा दें ताकि हमारी सभी वीडियो आप तक समय समय पर पहुंसता रहा है। और हाँ वीडियो को लाइक करना न भूले। दूद में बिटामिन A, K और B12, थाइमीन और निकोटीनिक एसीड मिनरल्स जैसे कैलसियम, फास्फोरा, सोडियम, पोटैसियम पाये जाते हैं। या हट्डियो के लिए फाइदेबंद होता है। और इससे हमें ताकत मिलती है। दूद की प्रकिर्ति गरू होती है। गरू यानी भारी जो पचने में काफी समय लेती है। कमजोर पाचन सकती, तोचा समंदित समस्याओं, खासी, कफ, पेट के कीडे जैसी समस्याओं से अगर आप गरसित हैं, तो दूद आपके लिए बहुत ही हानिकारक होने वाली है। करिपया, दूद न पीए। आपने देखा होगा कि अकथर माताय घर में छोटे बच्चों को दिन में दूद बार बार पिलाती रती हैं, क्योंकि वे बच्चे बोजन नहीं कर पाते हैं और उनके लिए दूद नैसेसरी होता है। लेकिन आपने देखा होगा कि दूद पीन से हमें नीद आती है ठकान हो जाती है क्योंकि दूद भारी और गरू होता है और यह इतनी असानी से नहीं पच्छता है अगर आप दूद पीकर आपीस जाते हैं तो देखती होंगे कि आपीस में आपको ठकान हो जाती है आपको आलस आने लगता है और आपको नीद आती है आ पाताय अपने बच्चों को अगर दूद पिला कर इस्कूल बेलती हैं तो बच्चे अक्सर इस्कूल में जा कर सोने लगते हैं और विज्जाले से सिकायत आती रहती दिन में दूद पीने के बाद लोग सोने लगते हैं इसका कारण क्या है? इसका कारण है दूद में मिलने वाला ट्रिप्टोफन नामक एमिनो एसीड इसकी मवजूदगी नीद के हार्मोंस अस्तर को बढ़ा देती है इसी कारण दूद पीने से नीद आने लगती है आयलोबेड के अनुसाद रात को सोने से पहले भोजन करने के कुछ समयवाद दूद पीना आपके लिए हितकर होता है रातों में प्रयात समय मिलने के कारण दूद अच्छे से पच जाता है और इसमें मिलने वाला बिटामίν, मिनरल्स, प्रोटीन अच्छे से पच जाता है और आपके लिए लाबदायक होता है अगर हो सके तो दूद को गर्म करते समय उसमें थोड़ा सा हल्दी और देशी गी मिला कर गर्म करें इससे दूद की ताकत बढ़ जाती है और या शरीर को नुकसान भी नहीं पहुंचाती है तो दोस्तो यह क्लियर हो गया कि दूद पीने का सही समय रात को होता है भोजन के कुछ समय बात तो दोस्तो वीडियो आपको कैसी लगी कामेंट कर जरूर बताएं धन्यवाद नमस्कार जय हिंद बंदे मात्रम